जय हिंद। आज electrical मेजरमेंट का पहला वीडियो है, लेकिन आज हम मेजरमेंट स्टार्ट नहीं करेंगे। उसके पहले हम magnetism के कुछ चैप्टर को पढ़ेंगे, बिकॉज बिना magnetism पढ़े हमको मेजरमेंट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं समझ में आएगी, इसलिए magnetism, इसलिए हमको magnetism डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। तो magnetism में हम एकदम जीरो से चलेंगे, ये मान कर चलेंगे कि जो विद्यार्थी डिप्लोमा 3rd सेम electrical में आए हैं उनको कुछ नहीं आता है, ये मैं मान कर चलता हूँ। हालांकि वो बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन मैं जीरो से स्टार्ट करूँगा। सबसे पहले हम जानेंगे मैग्नेट क्या है, मैग्नेट किसे कहते हैं, मैग्नेट का डिफिनेशन जानेंगे। तो आइए हम बिना देर किए स्टार्ट करते हैं कि मैग्नेट क्या है। What do you mean by magnet. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे सर मैग्नेट। कह रहा है वैसा substance, those material which attract some material towards itself like iron, cobalt, cobalt, nickel etcetera is called magnet. माने वैसा सबस्टांस जो कुछ मटेरियल को जैसे आयरन, कोबाल्ट, निकेल को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, वैसे सबस्टांस को हम मैग्नेट बोलते हैं। माने ये सबस्टांस कुछ मटेरियल को ही अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। माने कुछ मटेरियल में हमने नाम दिया आयरन, कोबाल्ट, निकेल इसेट्रा। इन तीनों मटेरियल जो आपको लिखे हैं इसको बोला जाता है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। क्या बोलते हैं सर? फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। इसको हम फेरोमैग्नेटिक मटेरियल बोलते हैं। तो हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि वैसा पदार्थ, वैसा सबस्टांस जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को, लौह चुंबकीय पदार्थ को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, वैसे सबस्टांस को हम मैग्नेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैग्नेट बोलते हैं सर। इस मैग्नेट का ना दो प्रॉपर्टी होता है, एक अट्रैक्टिव होता है और दूसरा डायरेक्टिव होता है। इस मैग्नेट का कितना प्रॉपर्टी? दो प्रॉपर्टी, एक आपका अट्रैक्टिव, दूसरा डायरेक्टिव होता है। दूसरा क्या होता है सर? डायरेक्टिव प्रॉपर्टी होता है। There are two properties of the magnet. First one is known as attractive property and another one is known as directive property. बात है कि मैग्नेट का अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी क्या है, तो इस प्रॉपर्टी के कारण ना मैग्नेट किसी मटेरियल को अपनी ओर आकर्षित करता है, अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। इस प्रॉपर्टी के कारण, due to this property magnet attract some material towards itself. माने इस प्रॉपर्टी के कारण मैग्नेट जो है कुछ मटेरियल को अपनी ओर आकर्षित करता है। और ये डायरेक्टिव प्रॉपर्टी जो देख रहे हैं, इस प्रॉपर्टी के कारण मैग्नेट को जब फ्रीली सस्पेंड कर दिया जाता है तब वह पृथ्वी के उत्तरी और दक्षिणी दिशा की ओर निर्देशित हो जाता है, डायरेक्टेड हो जाता है इस प्रॉपर्टी के कारण। Due to this property when magnet is hang freely then it is directed towards the geographical north and south of the earth. माने इस प्रॉपर्टी के कारण जब किसी मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड कर दिया जाता है, लटका दिया जाता है, तब वो पृथ्वी के उत्तरी और दक्षिणी दिशा की ओर डायरेक्टेड हो जाता है। इसलिए इस प्रॉपर्टी को हम डायरेक्टिव प्रॉपर्टी बोलते हैं और इस प्रॉपर्टी को अट्रैक्टिव, because इस प्रॉपर्टी के कारण मैग्नेट जो है किसी मटेरियल को अपनी ओर आकर्षित करता है। क्या करता है? अपनी ओर आकर्षित करता है। तो हमने देखा कि आपका मैग्नेट क्या है, मैग्नेट का क्या प्रॉपर्टी है। अब हम सर आते हैं मैग्नेटिक पोल। क्या आएंगे? मैग्नेटिक पोल, कि मैग्नेट का पोल किसे कहते हैं। जैसे सपोज that ये कोई मैग्नेट है, क्या है? कोई मैग्नेट है। तो किसी भी मैग्नेट के अंदर, किसी भी मैग्नेट के अंदर आपका क्या है, दो पोल होता है। एक का नाम दिया गया है नॉर्थ पोल, दूसरे को साउथ पोल बोलते हैं। मैं ये भी बताऊंगा, लेकिन उसके पहले मैं बताना चाहता हूँ कि मैग्नेटिक पोल है क्या। तो किसी भी मैग्नेट के अंदर वह पॉइंट जहाँ उसका अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी, जहाँ उसका मैग्नेटिक प्रॉपर्टी मैक्सिमम होता है, उसी पॉइंट को मैग्नेटिक पोल बोलते हैं। किसी भी मैग्नेट के अंदर वह पॉइंट जहाँ उसका अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी, अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी या मैग्नेटिक प्रॉपर्टी मैक्सिमम होता है, उसी पॉइंट को हम मैग्नेटिक पोल बोलते हैं। तो किसी भी मैग्नेट के दो एंड होगा, तो दोनों एंड के अंदर, दोनों एंड से थोड़ा सा अंदर उसका अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी मैक्सिमम होता है। तो यही दोनों पॉइंट को मैग्नेट का पोल कहलाता है। क्या कहला? इसी दोनों पॉइंट को मैग्नेट का पोल कहते हैं। क्या बोलते हैं? माने मैग्नेट के दो, दोनों एंड से थोड़ा सा अंदर उसका मैग्नेटिक प्रॉपर्टी ज़्यादा होता है सर। इसी दोनों पॉइंट को हम मैग्नेट का पोल कहते हैं। क्या बोलते हैं? मैग्नेट का पोल। एक का नामकरण किया गया है नॉर्थ पोल बोलते हैं और दूसरे को साउथ पोल बोलते हैं। एक को नॉर्थ पोल बोलते हैं, दूसरे को साउथ पोल बोलते हैं। क्लियर? तो किसी भी मैग्नेट के अंदर वह पॉइंट जहां उसका अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी मैक्सिमम होता है, जहां उसका क्या होता है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी मैक्सिमम होता है, उसी पॉइंट को मैग्नेटिक पोल बोलते हैं। और ये दोनों पॉइंट जो होता है दोनों एंड से थोड़ा सा अंदर होता है। क्लियर?
तो किसी भी मैग्नेट के अंदर दो पोल, एक नॉर्थ पोल, दूसरा क्या होता है सर, साउथ पोल होता है। आपको मैं बता दूं कि आपका ये जो दोनों आपका क्या है ना कि मैग्नेटिक पोल थोड़ा अंदर क्या होता है, तो कोई भी मैग्नेट जो है सर, कोई भी मैग्नेट जो है वो छोटे-छोटे मैग्नेट से मिलकर के बना होता है। कोई भी मैग्नेट जो है काफ़ी टीनी टीनी मैग्नेट से मिलकर के बना होता है, स्मॉलेस्ट और स्मॉलेस्ट मैग्नेट से मिलकर के बना होता है, उसको हम मोलिक्यूलर मैग्नेट बोलते हैं। और वो मोलिक्यूलर मैग्नेट जो है एक स्टैंडर्ड फैशन में, एक स्टैंडर्ड फैशन में एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में अलाइन होता है। उसी को हम, उसी प्रॉपर्टी के कारण आपका क्या होता है कि मैग्नेट का जो दोनों पोल है वो किनारे से थोड़ा सा अंदर होता है। जैसे मान लो ये मोलिक्यूलर मैग्नेट हम दिखा दिए जो एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में सभी मोलिक्यूलर मैग्नेट अलाइन होता है, तो इसी अलाइनमेंट के कारण आपका क्या है सर, जो इफेक्टिव मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होता है या इफेक्टिव अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी होता है वो दोनों एंड पर ना होकर के एंड से थोड़ा सा अंदर होता है। जैसे हमने दिखा दिया कि ये सभी मोलिक्यूलर मैग्नेट है जो एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में आपका क्या है सर, अलाइन है। तो इसी अलाइनमेंट के कारण क्या है, इसी मोलिक्यूलर मैग्नेट के अलाइनमेंट के कारण क्या होता है, इस पूरे मैग्नेट का जो इफेक्टिव अट्रैक्टिव पॉइंट होता है, मैक्सिमम अट्रैक्टिव पॉइंट जो होता है वो दोनों एंड से थोड़ा सा क्या होता है, अंदर होता है। दोनों एंड से थोड़ा सा क्या होता है, अंदर होता है। तो यही दोनों जहाँ मैग्नेटिक प्रॉपर्टी या अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी मैक्सिमम होता है, मैग्नेटिक पोल कहलाता है। अब बात है कि पोल स्ट्रेंथ क्या होता है। पोल का स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ का मतलब जानते हो, पावर, शक्ति जानते हैं ना आप। तो कहता है कि मैग्नेट जो है जिस पावर से, जिस शक्ति से किसी मटेरियल को अपनी ओर आकर्षित करता है, वही पावर पोल स्ट्रेंथ कहलाता है। It is the power of the magnet. Pole strength is the power of the magnet. माने इसी स्ट्रेंथ के कारण मैग्नेट जो है किसी भी सबस्टांस को अपनी ओर क्या करता है सर, आकर्षित करता है। तो कोई भी मैग्नेट है ना, तो उसके दो पोल, तो दोनों पोल का जो स्ट्रेंथ होता है वो बराबर होता है। माने दोनों का जो पोल स्ट्रेंथ होता है, पोल स्ट्रेंथ वो आपका इक्वल होता है सर। पोल स्ट्रेंथ जो होता है मैग्नेट के दोनों पोल का वो बराबर होता है, लेकिन नेचर में अपोजिट होता है, क्योंकि एक को नॉर्थ बोलते हैं, दूसरे को साउथ बोलते हैं। हाँ, मैग्नीट्यूड में दोनों पोल स्ट्रेंथ तो आपका इक्वल होता है, लेकिन दोनों आपका पोल जो है वो नेचर में अपोजिट होता है। पोल स्ट्रेंथ को हम एम से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं?
एम से रिप्रेजेंट करते हैं। इसका एस आई यूनिट जो है वो वेबर होता है। क्या होता है? वेबर। इसका S I unit sir weber होता है। इसको हम डब्ल्यू बी से एक्सप्रेस करते हैं, डब्ल्यू बी से रिप्रेजेंट करते हैं। पोल स्ट्रेंथ को हम एम से रिप्रेजेंट करते हैं और पोल स्ट्रेंथ जो है किसी मैग्नेट का पावर है। इसी पावर के कारण कोई मैग्नेट जो है किसी सबस्टांस को जैसे आयरन, कोबाल्ट और निकेल को अपनी ओर आकर्षित करता है और पोल स्ट्रेंथ को हम एम से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे? एम से। इसका एस आई यूनिट क्या होता है सर? वेबर होता है। हाँ, और मैग्नेट का जो दोनों पोल है उसका दोनों का स्ट्रेंथ जो है वो इक्वल होता है। क्या होता है? इक्वल होता है। अब आपको मैं बता दूं कि ये नॉर्थ पोल क्यों कहते हैं, साउथ पोल क्यों कहते हैं, ये भी तो बताना है। तो आइए हम जानते हैं कि ये नॉर्थ पोल क्यों है और ये साउथ पोल क्यों है। आप जानते हो कि पृथ्वी भी एक विशाल मैग्नेट की भांति व्यवहार करती है। Earth also behaves like a huge magnet. माने अर्थ भी आपका क्या है सर? एक विशाल मैग्नेट है। माने उसमें भी दो पोल होगा, माने एक पोल नॉर्थ पोल होगा और दूसरा पोल साउथ पोल होगा। जैसे सर ये हमने अर्थ बना दिया, ये अर्थ का साउथ है और ये नॉर्थ है। माने ये पृथ्वी का जो है भौगोलिक उत्तरी दिशा है और ये आपका भौगोलिक दक्षिणी दिशा। भौगोलिक कहने का मतलब है जो हम आम बोलचाल की भाषा में कहते हैं ये उत्तर दिशा है, ये दक्षिण दिशा है। माने ये ज्योग्राफिकल नॉर्थ है, ये ज्योग्राफिकल साउथ है पृथ्वी का। लेकिन पृथ्वी भी एक विशाल मैग्नेट की भांति व्यवहार करती है, माने इसमें भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होता है, जिसका मैग्नेटिक साउथ जो है वो पृथ्वी के उत्तरी दिशा की ओर होती है और जिसका मैग्नेटिक नॉर्थ जो है वो पृथ्वी के दक्षिणी दिशा की ओर होती है। माने ये आपका मैग्नेटिक, ये अर्थ का है, ये मैग्नेटिक साउथ है। क्या है? मैग्नेटिक साउथ। और ये आपका क्या है सर? मैग्नेटिक नॉर्थ है, मैग्नेटिक नॉर्थ। माने तो देखो पृथ्वी का जो मैग्नेटिक नॉर्थ है वो आपका जो ज्योग्राफिकल साउथ डायरेक्शन है उस, उसकी ओर है, और पृथ्वी का जो आपका मैग्नेटिक साउथ है वो पृथ्वी का जो ज्योग्राफिकल नॉर्थ है उस डायरेक्शन में है। क्लियर? तो ये, ये जो देख रहे हो ये, ये पृथ्वी का आपका क्या है? मैग्नेटिक पोल है। ये नॉर्थ पोल कहलाएगा सर, और ये आपका क्या कहलाता है? साउथ पोल कहलाता है, ये साउथ पोल। तो देख लो साउथ पोल किधर है? पृथ्वी के भौगोलिक उत्तर दिशा की ओर है, और नॉर्थ पोल किधर है? पृथ्वी के आपका भौगोलिक दक्षिण दिशा की ओर है।
तो अब क्या है ना कि जब किसी, जब किसी भी मैग्नेट को हम फ्रीली सस्पेंड करते हैं, उसको हम लटका देते हैं फ्रीली। मान लो ये मैग्नेट है जिसको हमने फ्रीली क्या कर दिया सर, फ्रीली यहाँ से सब, यहाँ से लटका दिया है। तो ये लटका दिया है ना, तो ये मैग्नेट क्या है, ये बार मैग्नेट जो है वो पृथ्वी के उत्तरी माने ये उत्तरी और दक्षिणी दिशा की ओर डायरेक्टेड हो जाता है। माने जब आप इस मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड कर दोगे तब क्या होगा कि ये मैग्नेट पृथ्वी के ज्योग्राफिकल नॉर्थ और पृथ्वी के ज्योग्राफिकल साउथ डायरेक्शन में डायरेक्ट हो जाता है। तो मैग्नेट का जो एंड, मैग्नेट का जो एंड पृथ्वी के ज्योग्राफिकल नॉर्थ की ओर होता है वो उसका मैग्नेटिक नॉर्थ पोल कहलाएगा, और मैग्नेट का जो एंड पृथ्वी के ज्योग्राफिकल साउथ की ओर होता है वो उसका साउथ पोल कहला जाएगा। ऐसा क्यों होता है सर? चूँकि आप जानते हो मैग्नेट के दो अपोजिट पोल में अट्रैक्शन होता है और सेम पोल में रिपल्सन होता है। तो देखो तो, तो मैग, मैग्नेट का जो एंड आपका पृथ्वी के उत्तरी दिशा की ओर होगा वो उसका नॉर्थ पोल हो जाएगा। तो और देखो, और उसी डायरेक्शन में आपका अर्थ का मैग्नेटिक साउथ पोल है, तो ये मैग्नेटिक साउथ और ये मैग्नेट के नॉर्थ पोल में अट्रैक्शन ना होगा। उसी तरह देख लो, जो मैग्नेट का जो साउथ पोल है वो आपका क्या है, अर्थ का जो मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है उस डायरेक्शन में, तो इन दोनों में अट्रैक्शन होगा। तो यही कारण है कि इसमें इसमें अट्रैक्शन और इसमें इसमें अट्रैक्शन के कारण ही किसी मैग्नेट को जब हम फ्रीली सस्पेंड कर देते हैं तो पृथ्वी के उत्तरी और दक्षिण दिशा की ओर डायरेक्टेड हो जाता है, और इसी प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं सर, डायरेक्टिव प्रॉपर्टी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डायरेक्टिव प्रॉपर्टी। तो यहाँ से क्लियर हो गया कि हमारा इसको नॉर्थ क्यों बोलते हैं, इसको साउथ क्यों बोलते हैं। समझ में आ गया? तो अब हम आते हैं, पोल स्ट्रेंथ भी हम समझ गए, मैग्नेटिक पोल भी समझ गए, क्यों आपका मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ कहलाता है ये भी हमने बता दिया। अब जो हमारा अगला टॉपिक है सर वो है आपका मैग्नेटिक एक्सिस। मैग्नेटिक एक्सिस क्या है? मैग्नेटिक एक्सिस कि मैग्नेटिक एक्सिस क्या होता है। जैसे सपोज that ये आपका क्या है सर, मैग्नेट है, ये नॉर्थ पोल होगा और ये साउथ पोल होगा। तो कहता है कि मैग्नेट के पोल से होकर के जो एक्सिस गुजरता है उसी को मैग्नेटिक एक्सिस बोलते हैं। The axis passing through poles of the magnet, the axis passing through poles of the magnet is called magnetic axis. तो ये जो एक्सिस है, ये जो आप एक्सिस देख रहे हो, ये जो एक्सिस है ये, यही सी एक्सिस को हम क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक एक्सिस बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक एक्सिस बोलेंगे सर। हाँ, चूँकि यही एक्सिस मैग्नेट के पोल से होकर के गुजरता है। इसको आप डायरेक्ट एक्सिस भी बोलोगे, डायरेक्ट एक्सिस माने डायरेक्ट मैग्नेट के पोल से होकर के गुजर रहा है। इसको हम डी एक्सिस भी बोलेंगे। आपको जब हम आगे पढ़ाएंगे, मशीन में पढ़ाएंगे फोर्थ सेमेस्टर में, तो हाँ डी एक्सिस लिखेंगे, डायरेक्ट एक्सिस लिखेंगे, माने वो एक्सिस जो है मैग्नेट के पोल से होकर के गुजर रहा है। तो क्लियर? तो जो एक्सिस मैग्नेट के पोल से होकर के गुजरता है उसको मैग्नेटिक एक्सिस बोलते हैं। क्लियर? एक एक्सिस और कहलाता है क्यू एक्सिस, कि क्यू एक्सिस किसको बोलते हैं? तो जो मैग्नेटिक एक्सिस का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होता है, क्या होता है? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होता है, उसी एक्सिस को हम क्यू एक्सिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्यू एक्सिस, क्वाड्रेचर एक्सिस बोलते हैं। माने जो एक्सिस मैग्नेटिक एक्सिस का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होता है, माने मैग्नेट को दो बराबर भागों में बांटता है, उस एक्सिस को हम क्यू एक्सिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Q axis. तो मैग्नेट में हम देखें दो एक्सिस हो गया, एक मैग्नेटिक एक्सिस हो गया जिसको हम डायरेक्ट एक्सिस बोलते हैं, दूसरा हमारा क्या हो गया? क्यू एक्सिस हो गया जिसको हम क्वाड्रेचर एक्सिस बोलते हैं। क्लियर? तो यहाँ से हम समझ गए कि जो एक्सिस मैग्नेट के पोल से होकर के पास होगा उसको क्या बोलेंगे? Magnetic axis, direct axis, D axis. और जो मैग्नेटिक एक्सिस का या डायरेक्ट एक्सिस का या डी एक्सिस का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा उसको हम क्या बोलेंगे? Q axis. ये क्यू एक्सिस मैग्नेट को दो बराबर भागों में क्या कर रहा है? बांट रहा है। अब हम आएंगे यहाँ मैग्नेटिक लेंथ में आएंगे सर। क्या आएंगे? Magnetic length. तो देखो ये मैग्नेट है ना, ये इसका नॉर्थ पोल और इसका क्या हो गया? South pole. देखिए आपको हम बताते हैं मैग्नेटिक लेंथ। तो कहता है कि मैग्नेट के दोनों पोल के बीच की दूरी को मैग्नेटिक लेंथ बोलते हैं। मैग्नेट के दोनों पोल के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? मैग्नेटिक लेंथ बोलते हैं। और मैग्नेट के दोनों एंड के बीच की दूरी को हम बोलते हैं ज्योमेट्रिक लेंथ। माने ये जो कैपिटल एल जो है वो दोनों एंड के बीच की दूरी है, दोनों एंड के बीच की दूरी है। और ये जो ए और देख रहे हैं टू एल, दोनों एक ही है, माने ए से या टू एल से, तो ये क्या है? दोनों पोल के बीच की दूरी है। तो ये और टू एल जो है वो मैग्नेटिक लेंथ है माने, और आपका एल जो है कैपिटल एल जो है वो आपका ज्योमेट्रिक लेंथ है। माने मैग्नेट के दोनों एंड के बीच की दूरी ज्योमेट्रिक लेंथ कहलाएगा और मैग्नेट के दोनों पोल के बीच की दूरी आपका क्या कहलाएगा? Magnetic length. तो देखने से भी पता चल रहा है कि जो मैग्नेट का मैग्नेटिक लेंथ है वो ज्योमेट्रिक लेंथ से आपका क्या होगा? छोटा होगा। तो इसीलिए हम क्या क्या कर सकते हैं सर, ए बराबर हम क्या लिख सकते हैं, इसको रिलेशन होता है ए बराबर होता है zero point eight four into L होता है। हाँ, ये याद रखिएगा कि ए बराबर जो होता है zero point eight four into L, या ए बटा एल हम क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट एट फोर लिख सकते हैं, या ए बटा एल जो है वो हम पाँच बटा छः लिख सकते हैं ए। तो आप यहाँ से समझ गए, मैग्नेटिक लेंथ भी समझ गए कि मैग्नेटिक लेंथ क्या होता है, क्लियर। मैग्नेटिक एक्सिस आप समझ गए। अब हम आपको आते हैं मैग्नेटिक मोमेंट में। क्या आते हैं, मैग्नेटिक मोमेंट। देखो सर, आप लोग ये सब जानते होंगे, ट्वेल्थ में पढ़े होंगे, टेंथ में भी पढ़े होंगे मैग्नेटिक मोमेंट, कि मैग्नेटिक मोमेंट किसे कहते हैं। तो आप जानते हो कि मोमेंट का मतलब होता है turning effect. Moment means turning effect, माने किसी को घुमा देना, किसी को नचा देना, किसी को मूव कर देना, समझ रहे हैं, किसी एक्सिस के अबाउट, इसी को बोला जाता है मोमेंट। मोमेंट का मतलब होता है टर्निंग इफेक्ट। मोमेंट का मतलब क्या होता है सर, इसका मतलब होता है टर्निंग इफेक्ट, टर्निंग इफेक्ट। हाँ, मोमेंट का मतलब होता है टर्निंग इफेक्ट। तो बात कर रहे हैं कि मैग्नेटिक मोमेंट माने इसके कारण मैग्नेट में रोटेशन वाला इफेक्ट, माने इसके कारण मैग्नेट रोटेट कर जाएगा। तो देखो आपका क्या है, मैग्नेटिक मोमेंट क्या है। मैग्नेटिक मोमेंट को हम सर कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। Magnetic moment is represented by capital M and it is defined as, and it is defined as, it is the product of pole strength. Pole strength को एम से रिप्रेजेंट करते हैं, हमने बताया। It is the product of pole strength and magnetic length. It is the product of pole strength M and magnetic length. तो ये आपका क्या हो गया सर, ये आपका जो हो गया मैग्नेटिक मोमेंट हो गया। और मैग्नेटिक मोमेंट का यूनिट क्या होगा, पोल स्ट्रेंथ का यूनिट वेबर होता है, तो वेबर लिख दिए। और ये तो दूरी है, क्योंकि मैग्नेटिक लेंथ है तो इसका यूनिट मीटर होगा। तो pole strength sorry magnetic moment का जो यूनिट हो गया वो वेबर मीटर हो गया। क्या हो गया, वेबर मीटर। और ये वेक्टर क्वांटिटी है, क्या है, वेक्टर क्वांटिटी। यानी मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो आपका क्या है सर, वेक्टर क्वांटिटी है। क्या है, वेक्टर क्वांटिटी। समझ गए? हाँ, तो मैग्नेटिक मोमेंट आपका क्या है सर, वेक्टर क्वांटिटी है। क्लियर। तो मैग्नेटिक मोमेंट आपका क्या होगा, एम इंटू ए ए। तो आप कह रहे होंगे सर कि मैग्नेटिक मोमेंट का मतलब होता है टर्निंग इफेक्ट, तो क्या इसके कारण मैग्नेट रोटेट करते रहेगा? तो आपका आंसर का जवाब है नहीं। बोलिएगा क्यों सर? तो आपको मैं बता दूं, जैसे कोई मैग्नेट है, इसके अंदर दो पोल, एक तो नॉर्थ पोल होगा और एक आपका साउथ पोल होगा। इसका भी पोल स्ट्रेंथ एम, इसका भी पोल स्ट्रेंथ एम, तो दोनों का तो पोल स्ट्रेंथ बराबर है, लेकिन दोनों का नेचर अपोजिट है। तो ये आपका क्या है सर, मैग्नेटिक लेंथ है ए। तो इसके कारण जो मैग्नेटिक मोमेंट है, मान लो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, तो क्या होगा, एम इंटू ए। और इसके कारण जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा वो भी एम इंटू ए होगा, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में होगा, एम इंटू ए। तो देखो तो दोनों का तो मैग्नीट्यूड बराबर है, दोनों का मोमेंट का, लेकिन दोनों का नेचर अपोजिट है। यही कारण है कि नेट मैग्नेटिक मोमेंट इस मैग्नेट पर क्या होगा, जीरो, और मैग्नेट आपका फाइनली रोटेट नहीं करेगा, वो मैग्नेट स्टेशनरी रहेगा। क्लियर? तो हमारा देख रहे हैं कि हमारा क्या है सर, कि ये मैग्नेटिक मोमेंट जो हमने देखा, ये नॉर्थ पोल के कारण मान लिया क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एम इंटू ए होगा, और आपका इस साउथ पोल के कारण मैग्नेटिक मोमेंट आपका एम इंटू ए होगा। चूँकि दोनों का नेचर अपोजिट है तो दोनों का मोमेंट आपका अपोजिट डायरेक्शन में होगा। तो दोनों का जब अपोजिट डायरेक्शन में होगा तो आप दोनों क्या होगा, कैंसिल आउट कर देगा, मैग्नीट्यूड बराबर है, इसलिए आपका नेट मैग्नेटिक मोमेंट आपका मैग्नेट पर क्या होगा, जीरो, मैग्नेट आपका स्टेशनरी होगा। क्लियर? अब आपको मैं बताता हूँ कि जैसे सर कोई मैग्नेट है, कोई मैग्नेट है, कोई मैग्नेट है कि इसको हम काट देंगे सर, यदि परपेंडिकुलर बाई माने क्यू एक्सिस के अलोंग यदि इसको काट देंगे, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के अलोंग, तो क्या मैग्नेट का पोल अलग हो जाएगा? नहीं, माने ये जैसे ये टुकड़ा अलग हो गया और ये टुकड़ा अलग हो गया तो ये भी मैग्नेट बन जाता है, माने इसमें भी नॉर्थ पोल और साउथ पोल क्रिएट हो जाता है, इसमें भी नॉर्थ पोल और साउथ पोल क्रिएट हो जाता है, माने ये भी एक मैग्नेट की तरह बिहेव करना शुरू कर देता है। माने यहाँ क्या है सर कि ये आपका पोल अलग-अलग नहीं होता है, बल्कि प्रत्येक टुकड़ा जो है वो भी मैग्नेट की तरह बिहेव करना शुरू कर देता है, उसमें भी नॉर्थ पोल और साउथ पोल क्रिएट हो जाएगा और उसका जो स्ट्रेंथ रहेगा वो अनअफेक्टेड रहेगा, उसका जो स्ट्रेंथ रहेगा वो अनअफेक्टेड रहेगा, इसका स्ट्रेंथ एम ही रहेगा, इसका स्ट्रेंथ एम ही रहेगा, लेकिन जो आपका मैग्नेटिक लेंथ है वो आधा हो जाएगा और मैग्नेटिक लेंथ यहाँ भी क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। तो जैसे ये टुकड़ा था नॉर्थ पोल और साउथ पोल, इसको हमने दो भाग में बांट दिया तो पोल स्ट्रेंथ वही रह जाएगा, पोल स्ट्रेंथ वही, चूँकि आपका मोलिक्यूलर मैग्नेट का अलाइनमेंट चेंज नहीं होता है, माने ये जो मोलिक्यूलर मैग्नेट जो देख रहे हैं मैग्नेट के अंदर जो है, इसका अलाइनमेंट काट देने से चेंज नहीं होता है, इसलिए उसका पोल स्ट्रेंथ वही रह जाता है। तो इसका भी पोल स्ट्रेंथ यहाँ एम ही है, इसका भी एम ही है, तो यहाँ जो मोमेंट होगा वो क्या होगा, एम इंटू ए हो जाएगा, चूँकि ये मैग्नेटिक लेंथ है।
लेकिन यहाँ जब मोमेंट निकालेंगे एम डैश तो कितना हो जाएगा, एम इंटू ए बटा टू, यानी एम डैश बराबर क्या हो जाएगा, और एम ए को क्या बोलते हैं, कैपिटल एम, एम बटा टू। माने इस कंडीशन में मैग्नेटिक मोमेंट आपका क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। क्लियर। अब जैसे आपका क्या है सर, हाँ इसलिए आपका पोल स्ट्रेंथ चेंज नहीं कर रहा है क्योंकि काट देने से आपका क्या है, मॉलिक्यूलर मैग्नेट का अलाइनमेंट आपका चेंज नहीं करता है, वो ज्यों का त्यों रहता है। अब जैसे मान लीजिए कि कहेंगे सर ये कोई मैग्नेट है, इसको हम इस एक्सिस के अलोंग काट दिए तब मोमेंट क्या होगा, तो ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल, ये दूरी आपका क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। इसका स्ट्रेंथ एम, इसका भी स्ट्रेंथ एम, तो यहाँ पोल स्ट्रेंथ आपका क्या हो जाएगा सर, पोल स्ट्रेंथ यहाँ एम इंटू ए हो जाएगा। तो मान लो ए टुकड़ा हमने काट के ए कर दिया, तो देखो तो एक्सिस के लॉन्ग काटे हैं, मैग्नेटिक एक्सिस के लॉन्ग काटे हैं, तो दोनों पोल के बीच की दूरी तो वही रहेगी, और काट देने से आप जानते हो पोल स्ट्रेंथ में कोई चेंजिंग नहीं आता है। तो यहाँ भी एम ही रहेगा, यहाँ भी एम ही रहेगा स्ट्रेंथ है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। तो मैग्नेटिक मोमेंट यहाँ एम डैश क्या हो जाएगा, एम इंटू ए। क्लियर, चूँकि दूरी तो वही रह जाएगा ना, एक्सिस के लॉन्ग काटे हो, पोल स्ट्रेंथ वही रह गया। तो देखो तो एम इंटू ए क्या है, पहले वाला मोमेंट है, माने एम डैश बराबर क्या हो जाएगा एम, माने यहाँ पोल स्ट्रेंथ चेंज नहीं होगा। क्लियर। अब मान लेते हैं सर कि हमारा क्या है कि ये कोई बार मैग्नेट है जिसका मैग्नेटिक आपका लेंथ ए है, समझ रहे हैं, मैग्नेटिक लेंथ ए नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल, इसको एल शेप में मोड़ दिया गया है बीच से, किसमें मोड़ दिए, एल शेप में, ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल। तो बीच से मोड़ दीजिएगा तो ये दूरी ए बटा टू हो जाएगा और ये दूरी भी ए बटा टू हो जाएगा। तो दोनों पोल के बीच की दूरी स्ट्रेट होना चाहिए, सीधा, तो ये दोनों पोल के बीच की दूरी हो गया। तो ये दूरी आपका कितना हो जाएगा, अंडर रूट ए बटा टू का होल स्क्वायर प्लस ए बटा टू का होल स्क्वायर, माने इसको सोल्व कीजिएगा तो आएगा ए बटा रूट टू। तो यहाँ जो मोमेंट होगा सर वहाँ एम एम कैपिटल एम बराबर क्या होगा, एम इंटू ए हो जाएगा। लेकिन जब यहाँ मोमेंट निकालेंगे तो यहाँ हमारा मोमेंट क्या हो जाएगा, एम डैश हमारा क्या हो जाएगा, एम, चूँकि मोमेंट तो वही रह जाएगा, सॉरी पोल स्ट्रेंथ तो आपका वही रह जाएगा, लेकिन आपका जो है वो मैग्नेटिक लेंथ जो वो चेंज हो गया, एम इंटू ए बटा रूट टू। और एम इंटू ए क्या है, पहले वाला एम है, तो एम डैश बराबर क्या हो जाएगा, एम बटा रूट टू। माने अब आपका जो है मोमेंट जो है इतना रह गया।
तो ये आपका आज मैग्नेट का शॉर्ट इंट्रोडक्शन था। अगले क्लास में, अगले वीडियो में हम देखेंगे मैग्नेटिक फोर्स के बारे में, Coulomb's law of magnetic force की कूलम्स लॉ का ऑफ मैग्नेटिक फोर्स क्या है, सेम टाइप का पोल और अपोजिट टाइप के पोल में क्या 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 रिलेशन होता है, दोनों के बीच लगने वाला फोर्स का मैग्नीट्यूड क्या होता है, वो अगले वीडियो में देखेंगे। अगले वीडियो में हम मैग्नेटिक फील्ड के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ओवरऑल अगला वीडियो जो है वो इम्पोर्टेंट रहने वाला है। ये तो आपका सिंपल इंट्रोडक्शन था, आप ये पहले से पहले से भी इसके बारे में आप जानते होंगे। तो आज फ़िलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।